नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Nicky blog में। दोस्तों, punjab national Bank आगामी 1 फरवरी 2021 से अपने ATM से पैसे निकालने के नियमों में भारी बदलाव करने जा रहा है। पीएनबी बैंक ने अपने आधिकारिक वेबसाइट पर इस बात की जानकारी दी है। दोस्तों, बैंक ने बताया है कि खाता धारकों को 1 फरवरी 2021 से पीएनबी के जो ग्राहक है वो नॉन ईएमवी ATM मशीन से कोई भी वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों ध्यान रखें, बैंक के खाता धारकों को 1 फरवरी से नॉन ईएमवी ATM मशीन से अब कैश निकालने की सुविधा नहीं मिलेगी। मित्रों, पीएनबी ने ATM से होने वाले फ्रॉड को देखते हुए यह फैसला लिया है, जो कि काफ़ी सराहनीय है। दोस्तों, आगे की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये नॉन ईएमवी मशीन क्या होती है। दोस्तों, पीएनबी ने ट्वीट कर बताया कि बैंक ने 1 फरवरी से नॉन ईएमवी ATM मशीनों से लेन देन को पूरी तरह प्रतिबंधित कर दिया है दोस्तों, अर्थात बंद कर दिया है। Non EMV machine ATM card की जानकारी को हैक नहीं कर सकते हैं। कार्ड की क्लोनिंग की संभावना भी खत्म हो जाती है। दोस्तों, बिना ईएमवी वाले ATM से किसी भी तरह के फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को रोकने का फैसला किया गया है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि non EMV machine, non EMV ATM machine होता क्या है दोस्तों। तो दोस्तों, आपको बता दें कि नॉन ईएमवी मशीन में मैग्नेटिक स्ट्रिप के जरिए डाटा को जो है वो कंप्यूटर या सॉफ्टवेयर जो है रीड करता है। दोस्तों, इसमें कार्ड को ATM मशीन में छोड़ना नहीं पड़ता है, जबकि ईएमवी वाली मशीन में ATM कार्ड मशीन में कुछ सेकंड के लिए लॉक हो जाता है। यही बैंक ने अपने ग्राहकों को डेबिट कार्ड को लॉक करने की भी सुविधा दी है। दोस्तों, बैंक के ऐप की मदद से पीएनबी बैंक के ग्राहक ATM कार्ड को ऑफ और ऑन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कड़ा सराहनीय कदम है। तो ध्यान रखें दोस्तों, बैंक की ये नई जानकारी अगर आपको पसंद आई होगी तो हमारे चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।